हेलो दोस्तों जावा स्क्रिप्ट के इस वीडियो डूटोरेल सेरीस में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में जानेंगे जावा स्क्रिप्ट के डिस्प्ले एलेमेंट्स के बारे में ठीक है तो किन-किन चीजों से हम डिस्प्ले कर सकते हैं हमारे वेरेबल्स के जो व एक हेडिन दे दूँगा यहाँ पर inner HTML कि मदद से हम कैसे डिस्प्ले कर देंगे यह मैंने हेडिन दे दिया ठीक है पहले हम इसका और देख लेते हैं यहाँ उसका ऊठें यहाँ पर inner HTML आ गया है ठीक है है तो आप हम क्या करेंगे यहाँ पर एक टेट मैं देता हो जिसको मैं आईडे देता हो आईडे अचिए रूँगा यहाँ पर बी वण ठीक है यहाँ पर पीवन डॉणगा और उसमें मैं कुछ भी डिस्प्ले नहीं करूंगा तो अब मैं क्या करूंगा स्क्रिप्ट में जा एक्सेस कर दोंगा और यहां पर मैं इनर टेक्स्ट की जो प्रॉपर्टी है वो इनर टेक्स्ट की प्रॉपर्टी मैंने पहले हमें innerHTML देखना है तो हम क्या करेंगे innerHTML देखेंगे innerHTML देखेंगे innerHTML के जो प्रॉपर्टी है उसके अंदर हम इनरHTML के मदद से हम टैक्ट दे सकते हैं तो यहां पर मैं क्या कर दोंगा पी के अंदर एक टू टैक्ट दोंगा ठीक है यहां पर एस्टू टैक्ट दोंगा और उसके अंदर मैं innerHTML एसे लिखोंगा ठीक है यहां पर कंप्लेट कर लिया ठीक है तो अब हम इसका आउटपूर्ट देखेंगे देखें यहां पर एस्टू के अंदर वह वैल्यू पूट हो चुके है जो यहां पर मैंने आपको दिखाया कि कैसे मैंने इस पी में कुछ डेटा नहीं लिया था और innerHTML के मदद से मैंने क्या किया उसके अंदर एक डेटा एस्टू के अंदर फिल कर देखेंगे जैसे कि हम कंट्रोल यू से उसकी कोडिंग देखेंगे देखेंगे और स्क्रिप्ट.js में मैंने एस्टू के अंदर innerHTML पूट कर दिया है जो कि यहां पर दिखाय दे रहा है जैसे कि मैं आपको यहां पर अब कंसोल में दिखा देता हूं जिसे देखिए यहां पर पिक के अंदर एक एस्टू टैकर आ गया है और एसटू के अंदर एक innerHTML दिखा रहा है ठीट है तोंब हमå ेनब हम के बाद में बैस्ट के बात बारे में ठीक है अब हम इसके बात में देखेंगे यह जो innerHTML है यहां पर और हम इन्न टेक्स्ट डेस्टिंगे इन टेक्स्ट एमुटेक्स देखें और इसे इस पयरेग्राफ को यह फीर दे ता हो ठिक है यहां भी मैंने कोई भी डेटा नहीं लिए कूई लिए अ पर मैं क्या करूँगा यहाँ पर डॉक्टमेंट डॉक्सेसिंग एलेमेंट इससे में क्या करूँगा पीटू मेरा यहाँ पर पहले एकसेस करनोंगा और यहाँ पर मैं इन्ने जो इनर टेक्स एक्सटेमेल के मदद से लूँगा और इनर टेक्स्ट के मदद से यहाँ पर मैं अब हम यहाँ पर यहाँ पर कोभी भी सिंबल या कोई भी डायर नहीं रहेना है सिर्फ टेक्स्ट यहाँ पर पूट कर देना है तो मैं यहाँ पर लिखोंगा डिस्प्लेइं इस प्लेइं इस टेक्स्ट टेक्स ठीक है तब हम आउट्टूट चेक करते हैं आउट्टूट दीखें डिस्प्ली उजिंग इनर टेक्स्ट हमने इनर टेक्स के मदद से वहाँ पर इंसर्ट कर दिया है ठीक है तो अब हम देखेंगे हमें document.write के बारे में कैसे हम document.write यूज़ करके यहाँ पर हम डिस्प्ले कर सकते हैं document.write ठीक है document.write के बारे में तो अब हम क्या करेंगे यहाँ पर एक पी देंगे रूपे यहाँ पर हमें document.write लेना है तो अब हम स्क्रिप्ट में जाएंगे के बाद यहाँ पर हम क्या करना है यहाँ पर हम document.write जो होता है वो हम directly लिखते हैh document.write ठीक है document.write जो है ? इलें और मैंने कोई विष्ट्रीन स्च्ट करदी जिसे की कि ऑंउच्छ कि दॉच्डन डॉच्ट राइट ठीक है यही waveform मेर्ट कर दीघेंठेंट के बाद यह document.write हमने script tag में लिखा था यहाँ पर यह output भी आ चुका है तो इसके बाद हम देखेंगे alert के बारे में window.alert के बारे में देखेंगे यहाँ पर क्या करेंगे हम window.alert लेंगे और alert के अंदर जो data हमें वहाँ पर display करना है जैसे कि display यहाँ पर display using alert जो मैंने आपर string पास कर दी और हम अधम दिखाएंगे दिखें alert आ गया और display using alert यहाँ पर आ जुका है ठीक है तो जैसे आपने देखा कि हम किन-किन चीजों से हमारा output दिखा सकते हैं जैसे कि inner HTML है inner text है document.write है और alert है ऐसे ही हम console पर भी console.log की मदद से हमारा output दिखा सकते हैं ठीक है आशा करता हूँ कि आपको डिस्प्ले जावस्क्रिप्ट डिस्प्ले के बारे में समझ में आ चुका होगा मिलते हैं अगले टुट्रेल में धन्यवाद